नारक उम्मीदे वफा किसी परिंदे से इकबाल, पर निकलने के बाद परिंदा भी अपना आशियाना भूल जाता है। शायर ने बड़ी प्यारी सी शायरी लिखी थी और इसमें कई चीज़ों को दर्शाया गया था कि आप किसी पर इस त-, इस कदर उम्मीद ना करें, किसी से ऐसी उम्मीद ना करें, क्योंकि हर एक शख्स जो जिससे आप उम्मीद करते हैं वो आज ना कल अपना रास्ता बदल लेगा और आपके साथ बेवफाई कर जाएगा। हालिया सियासत पर टिप्पणी करने के लिए इस शायरी का इस्तेमाल करना बेहद ज़रूरी था, क्योंकि Rahul Gandhi ने जब भारत जोड़ो यात्रा निकाली थी तो Rahul Gandhi को लग रहा था कि तमाम विपक्षी नेता जो है, तमाम विपक्षी पार्टियां उनका समर्थन करते हुए नजर आएंगी और Rahul Gandhi को समर्थन मिला भी, कई बड़े नेताओं का, कड़ी, अ, कई बड़े दलों का समर्थन मिला, लेकिन Rahul Gandhi से इतर nitish kumar भी विपक्षी एकता की बात कर रहे थे, विपक्ष को जोड़ने की बात कर रहे थे। वो कह रहे थे कि 2024 में भाजपा को उखाड़ करके फेंकने के लिए तमाम विपक्षी नेताओं को जो है एकजुट करना होगा। हालांकि अरविंद केजरीवाल शुरू से इससे कन्नी कटाते हुए नजर आए थे, लेकिन उसके बावजूद भी Rahul Gandhi को कहीं ना कहीं भाजपा के तमाम दलों से ये उम्मीद रही थी कि भारत जोड़ो यात्रा के बाद कहीं ना कहीं उन्हें तमाम नेताओं का समर्थन मिलेगा। उनके, अ, उनका जो आत्मविश्वास से लबरेज हो गए थे Rahul Gandhi के कहीं ना कहीं 2024 को लेकर के प्रधानमंत्री के चेहरे का नेतृत्व करते हुए Rahul Gandhi ही नजर आएंगे। लेकिन अचानक से जो हालिया राजनीति के हालात बदल गए, जिस तरीके से तमाम नेताओं के बयान आने लगे, तमाम नेता यहाँ पर रस्साकसी करने लगे, उसके बाद से अब Rahul Gandhi की उम्मीद कहीं ना कहीं टूटते हुए नजर आ रही है। भले ही Rahul Gandhi इत-, इतनी जोर आजमाइश इस बात पर नहीं कर रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी कहीं ना कहीं विपक्षी एकता जो है बिखर गई है। और ये कहा गया था, इससे पहले भी भाजपा लगातार कह रही थी कि 2024 आने से पहले विपक्ष कांच की टुकड़ों की तरह बिखर जाएगा, और ठीक वैसा ही हो रहा है। कहीं थर्ड फ्रंट का आगाज हो रहा है तो कहीं कोई अपना, अ, अकेले लड़ने का, 2024 का चुनाव लड़ने का ऐलान कर रहा है। मायावती ने ऐलान कर दिया कि वो 2024 में किसी से गठबंधन नहीं करेंगी, अकेले लड़ेंगी, क्योंकि जब भी उन्होंने गठबंधन किया है तब तक उन्हें बेहद बड़े नुकसान का सामना करना पड़ा है। अरविंद केजरीवाल ने भी कन्नी कटा ली थी, लेकिन अभी जो तेलंगाना के खम्मम में जो एक सभा आयोजित हुई उसमें थर्ड फ्रंट के तमाम नेता शामिल हुए थे, जिसमें अरविंद केजरीवाल सहित पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान भी शामिल हुए थे, जिसको लेकर के कहा जा रहा था कि अब देश में एक बार फिर से नए फ्रंट का आगाज होने लगा है। लेकिन अब देखिए कि यहाँ पर Rahul Gandhi के साथ कौन है। देखिए, टोटल देश में 24 बड़े विपक्षी ऐसे दल हैं जो भारत की मुख्यधारा राजनीति में अपनी एक बड़ी पकड़ रखते हैं। इस वजह से उन 24 में से एक तो अरविंद केजरीवाल की पार्टी भी आती है, ममता बनर्जी की पार्टी भी आती है, उसके बाद शिवसेना भी आती है, लेकिन इसमें से केसीआर की पार्टी बीआरएस भी आती है। लेकिन अब केसीआर की पार्टी का और यहाँ पर अरविंद केजरीवाल का पार्टी का समर्थन तो ऐसे भी नहीं मिल रहा था Rahul Gandhi को। और अब राजद को जो आमंत्रण भेजा था अपनी यात्रा के समापन के लिए Rahul Gandhi ने, उस पर राजद का तो कुछ जवाब नहीं आया, लेकिन बिहार का जो दल है जेडीयू, जो बिहार के सत्ता की चाशनी चख रहा है, उससे जब उन्हें जब न्योता भेजा गया, निमंत्रण भेजा गया, तो जेडीयू ने साफ सीधे तौर पर इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि 30 को समापन है, ये एक ऐतिहासिक सम्मेलन था, इसमें हम शामिल होना चाहते थे, लेकिन नागालैंड में पार्टी का एक अधिवेशन है विधानसभा चुनाव को लेकर के, जिस वजह से हम इसमें शामिल नहीं हो पाएंगे। तो ये Rahul Gandhi के लिए और विपक्षी एकता के लिए एक बहुत बड़ा झटका साबित हुआ है। इस पर आपकी राय क्या है, कमेंट करके अवश्य बताइएगा। तब तक के लिए बने रहिए और देखते रहिए next9political byte।